हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आहूं Zenfone 3 Max तो चलिए शुरू करते हैं चलिए दोस्तों देखते हैं अब हम Zenfone 3 Max इसमें Zenfone 3 Max और देखते हैं बॉक्स में एक चार्जिंग एडप्टर दिया गया है एक फास्ट चार्जिंग एडप्टर है टू मिली एम्पेर का और इसके साथ एक यह डाटा केबल कम चार्जिंग केबल यह Micro USB केबल है टाइप C नहीं है और इसके साथ एक बॉक्स में आता है OTG केबल जो इसको रिवास चार्जिंग फीचर के लिए भी सपोर्ट करता है और यह इसके साथ एक Sim Ejector टूल है तो चलिए देखते हैं दोस्तों यह है Aso Zenfone 3 Max जो Dual Sim 4G Sim Slot के साथ आता है यह 5.5 इंच का इसका डिस्प्ले दिया गया है जिस पे काफी अच्छा 2.5D कर्व ग्लास दिया गया स्क्रीन के उपर और साथ ही इसमें उपर की तरफ इसमें 3.5 mm जेक दिया गया है जो आडियो जेक है और इसमें हम 3.5 mm जेक लगा कर इसका हम यह फोन के साथ इस्तिमाल कर सकते हैं और इसके साथ ही एक noise cancellation mic दिया गया है नीचे की साइड में इसमें एक micro usb port दिया गया है charging के लिए जो fast charging 2.0 micro usb slot है और साथ में एक secondary इसके अंदर जो है noise cancellation दिया गया है port और साथ में एक speakers इसके down side दिया गया है यह back side पे इसके 16 megapixel का camera दिया गया जो pixel master camera है 2.0 aperture speed के साथ आता है और 5 prism lens इसमें दिया गया है और यह PDF fast laser focus के साथ आता है इसमें electronic image sensor भी दिया गया है और 0.03 second के साथ यह focus करता है काफी speed के साथ है और इसके अंदर front side पे 8 megapixel का secondary camera दिया गया है जो 8 megapixel का है और यह भी pixel master camera है 2.2 aperture speed के साथ आता है जो low light HDR beautification feature को support करता है और connectivity के लिए इसके अंदर Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi hotspot, Wi-Fi direct feature दिये गया है जो category 4 के अंदर 4G voltage feature को support करते है network को GPS, AGPS, GPRS जैसे features भी इसके अंदर दिये गया है और FM radio भी है इसमें प्री इंस्टॉल अप दी गई है FM radio की तो पीछे की साइड इसमें dual LED flash दी गई है और साथ में ही laser focus दिया गया है जो इसको fast focus में support करता है और इसको asus claim करता है कि यह 60 megapixel camera जो है 64 megapixel का resolution देता है और साथ में fingerprint sensor दिया गया है जो 5 fingerprint scan करके store कर सकता है और जिसको हम अलग-अप्लिकेशन के authentication के साथ साथ लॉक और unlock feature के लिए भी use कर सकते हैं और इसके अंदर 4100 यानी 4100 mAh की battery दी गई है जो एक पूरी power bank का काम करती है और इसमें reverse charging feature दिया गया है लीथियम आयर पॉलिमर बैटरी है इसके अंदर 4100 mAh की और dual sim 4G sim slot के साथ आता है यह लेकिन इसकी कि जो secondary sim है second sim slot है वह hybrid sim slot है जिसमें हम या तो sim use कर सकते हैं as a sim slot या फिर इसके अंदर हम सब्सक्राइब देखें जो 32 GB इसके अंदर इंटर्न स्टोरेज दी गई है उसको expand करने के काम आता है जो 128 GB तक के memory card को support करता है और यह 3GB RAM के साथ आता है और इसका जो camera है primary camera जो इसके अंदर दिया गया है वह super HD low light selfie and panorama beautification time lapse mode को bus mode को support करता है कि इसमें Bluetooth Wi-Fi Wi-Fi hotspot जैसे feature दिये गया है dual sim 4G sim slot के साथ आता है 4G voltage के अंदर feature दिया गया है यह android का latest 6.01 android operating system marshmallow के साथ आता है जिसके साथ इसमें asus का अपना बनाया हुआ zen user interface 3.0 दिया गया है 3 GB RAM के साथ इसमें 32 GB internal storage दी गई है जिसे हम memory card के through 128 GB तक expand कर सकते हैं तो इसमें चलिए देखते हैं इसमें आपको 32 GB में से आपको only 22 GB तकरीवन 10 GB के करीब इसके अंदर application और operating system acquire करता है बाकी के 22 GB आपको यूज करने के लिए मिलते हैं जिसमें आप अपना data store कर सकते हैं pictures, videos, music कुछ भी इसमें आप store कर सकते हैं और यह इसमें 3 GB RAM दी गई है जिसमें से टोटल यह शो कर रहा है 2.8 बाकी 0.2 है system reserve शो कर रहा है और 1.2 GB इसकी यूज में है बाकी की 1.8 हम अपना phone रन करने के लिए यूज कर सकते हैं इसमें काफी सारी application दी है यह आप सुसने Zenfone 3 Max जो है 8.5 mm thickness के साथ आता है काफी slim और premium लुक है इसकी और इसका glass जो उपर इसके display पर दिया गया है वो कर्व ग्लास है 2.5 D कर्व में आता है और इसका aluminum alive body है full metal जिसमें यह diamond cut edges के साथ इसका लुक जो बहुत ही premium लगता है और इसके sound के लिए इसके अंदर इसमें ice power speakers दिये गए है जो इसके music experience को enhance करते हैं fast charging के लिए इसके अंदर micro usb 2.0 पोर्ट जो है इसके नीचे की तरफ दिया गया है 41 mAh की battery इसके अंदर दी गए जो reverse charging के साथ साथ 5 power saving modes इसके अंदर दिये गए है इसके जिसके साथ user अगर अपने यूज के मुताबिक इसको कस्टमाइज कर सकता है और यह phone जो है qualcomm snapdragon 430 octa code processor 64 bit के साथ आता है और इसमें graphic के लिए इसके अंदर जो है Adreno 505 GPU दिया गया है जो वोल्टे फीचर के category 4 network के साथ compatible है और इसमें graphical games को support करता है 3GB RAM के साथ 32GB internal storage दी गई है जिसको 128GB तक expand कर सकते हैं इसके hybrid sin slot के through और इसके अंदर जो 4G network पर इसका जो battery backup है Asus के मताबिक इसका 38 दिन तक आपको यह power backup देती है standby पर और 3G network पर 17 गंटे तक का talk time यूज कर सकते हैं और 72 गंटे तक का music इस पर play कर सकते हैं और 18 गंटे तक हम इसमें video playback कर सकते हैं और 19 गंटे का time इसमें दिया गया है Wi-Fi पे browsing के लिए जो पावर के पावर सेविंग के पांच मोड के साथ आता है जिसके हिसाब से यूजर अपने मताबिक अपने यूज के मताबिक इसको कस्टमाइज कर सकता है अब इसके साथ एक और यह यूज बी ओटीजी केबल दी गई है जो इसकी रेंवर स क्यार्जंग फिचर के लिए जब आवर बैंक भी फोन काम करता है और अ कि अल में देखते हैं इसको म junior इसको मैं करते हैं इसमें सक्षारु का मिरश चरुट करता है तो यह देखते हैं हम रिवर्स चार्जिंग फीचर कैसे काम करता है यह हमने लगा दिया है और यह देखिए इसमें रिवर्स चार्जिंग फीचर अब यह काम कर ला ठीक से यह चार्जिंग स्टार्ट होगी है फोन की अब हम इसमें देखते हैं जियो सिम का इसके अंदर नेटवर्क सपोर्ट करता है यह नहीं करता है अब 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 हुआ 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 है हुआ है हुआ है इसको फॉर्स सिम स्लोट में रखना है आपको ताकि यह फॉर जी फीचर को सपोर्ट करें देखिए यह लिखा हुआ आ गया जियो फॉर जी और स्क्रीन है इसका डिवाइस इसदी कैपेबल यह लिखा आगया देखिए फॉर जी वोल्टे फीचर इसके अंदर इन बिल्ड दिया गया है इसके लिए आपको जियो डाउनलोड करने या इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है इन बिल्ड इसके अंदर सपोर्ट दी गया है आजिए देखते हैं इसको हम कॉल करने के लिए अगया है अगया है तो देखा आपने दोस्तों यह जियो सिम को भी सपोर्ट करता है यह देखिए जियो का सिम बिना जियो एप्स डाउनलोड किया ही यह काम कर रहा है 5.5 फूल एच्डी डिस्प्ले के साथ साड़े पांच इंच का यह फोन काफी प्रीमियम दिखाई देता है जो सत्रह हजार रुपे जिसका रेट रखा गया प्राइज रखा गया है त्री कलर्स में आता है यह टाइटेनियम ग्रेग ग्लेशिय सिल्वर और गोल्ड तो दो दोस्तों यह प्रीमियम सा देखने वाला फोन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें और हमें बताएं अगर कोई सावाल आपके मन में है आपकी क्वेरिज हम सौल करेंगे और आगे आने वाली वीडियो में हम इसका कैमरा का रिव्यू भी देंगे और इस अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी लाइक कीजिएगा शेर कीजिए और आगे आने वाले वीडियो में हम आपके लिए और भी अलग लग अच्छे अच्छे डिवाइस लाते रहेंगे तो अभी के लिए इतना ही थैंक्यू